ताज महल के पास लगा पेड कभी भी बड़े हाथसा का कारण बन सकता है पश्चमी गेट पर लगे पेड की डालिया सुख चुकी है जो कभी भी गिर कर पैटकों को गहाल कर सकती है ऐसे में अगर कोई हाथसा हो जाता है तो इसके लिया खिस दिम्मेदार कौन होगा फतेहपुर सीक्री में हुए हास से में विदेशी महला परेटक की मौत के बाद भी एतिहासिक समारकों पर लापरवाही देखी जा सकती है ऐसा ही नजारा ताज महल के पश्चमी गेट पर देखने को मिला जहां कई वर्षों पुराने पेड की लही शाखा पूरी तरह से सा हो सकता है लेकिन जिम्मिदार अधिकारियों का अभी इसकी ओर कोई ध्यान नहीं है ऐसा लगता है कि एक बड़े हास्ते का इंतिजार कर रहे हैं आपको बता दे कि यह पेड़ पश्मी गेट टिकेट विंडो के पास लगा हुआ है जहां से हजारों की तादात में प्रत करते रहेंगे सी निउस के लिए गौपाल शर्मा की रिपोर्ट